गरियाबंद और ओडिशा की सीमा पर कामर भौदी के पास एक जवान को गोली लगने का मामला सामने आया। बताया जा रहा है कि ओडिशा की स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के जवान सर्चिंग पर निकले थे। इसी दौरान फायरिंग हुई, जिसमें एक जवान के गले में गोली लगी। जवान का नाम प्रकाश साई है। गोली लगने के बाद जवान को गरियाबंद अस्पताल लाया गया, जहां प्राथमिक इलाज के बाद उसे रायपुर रेफर कर दिया गया। गोली अभी भी जवान के गले में फंसी हुई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।